कोई भी video source के साथ exactly वो audio को sync करने के लिए आपको sync offset का इस्तमाल करना चाहिए सबसक्राइब हुआ हमारी चानल पे वीडियोस है screen copy, sound copy का setup के वारे में wirelessly कैसे करते है, wire के साथ कैसे करते है तो वो वीडियोस देखके आपको setup करना है wirelessly ने तो wire के साथ मतलब दो बार extract करना है वो जो भी GIF फाइल आपने डाउनलोड करते हैं एक folder को wireless बोलके rename करो और दूसरा folder wide setup बोलके rename करना है क्योंकि guys जैसा आपने wireless setup इस्तमाल करते हो उसकी बाद आपको wire setup काम नहीं करता है अगर आपने Elgato के साथ वीडियो भेज दिया ने तो screen copy के साथ वीडियो भेज दिया OBS में तो exactly वो वीडियो पहुंच जाएगा लेकिन sound copy वो थोड़ा late जाता है वहाँ पे थोड़ा delay रहता है इसलिए वहाँ पे negative value add करना है तभी जाके वो जो video sources थोड़ा late होके दो भी sync हो जाते है अगर कोई भी audio जिल्दी पहुंच जाता है OBS में तो वहाँ पे आपको positive value add करना है तभी जाके वो audio थोड़ा late पहुंच एगा और वो आप real time में नहीं देख सकते बस आपको recording करके चेक करना है ने तो streaming करके वो output देखके चेक करना है तो उस time पे आपका जो OBS में advanced audio properties होते हैं उसमें sound copy का जो audio source है वहाँ पे sync offset का एक option रहता है तो वहाँ पे minus 200 milliseconds value add करना है और वो fixed नहीं होता है guys 200 to 300 के बीच में आपको एक अच्छा सा value add करना है और कभी-कभी आपको थोड़ा delay भी कम हो जाता है इसलिए मैं एक average value आपको बता दिया